डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नए वीडियो में। और ये Class 5 का Sst है, Ch 9 है और इस चैप्टर का नाम है देश की आजादीमेंसाहित्यकारोंकायोगदान। तो इसको जानने के लिए हम लोगों को पढ़ना होगा। जब देश की आज़ादी की लड़ाई लड़ी गई थी तो उसमें सभी लोगों ने अपनी तरफ से जो भी हो सका था और योगदान किया था उन लोगों ने। तो उसी तरह से साहित्यकार जो कवि थे, लेखक थे, उन लोगों ने अपने तरफ से काफ़ी देश को मदद किया, लोगों को आत्मविश्वास बढ़ाया, प्रेरणा दिया कि देश के प्रति हमें लड़नी है, बलिदान करना है, तभी देश आज़ाद होगा। तो इसी तरह का ये चैप्टर में दिया हुआ है, तो इसको हम लोग संक्षिप्त में पढ़ लेंगे। स्वाधीनता का यह संग्राम चरम पर था। क्रांतिकारी वीर हाथ में गीता लेकर फांसी का फंदा चूम रहे थे। तो उस समय का अभी का भी सबसे बड़ा जो ग्रंथ है गीता का, कहते हैं कि जो गीता को पूरा पढ़ लेता है उसको सब कुछ का ज्ञान हो जाता है, वो एक ज्ञानी पुरुष बन जाता है, ज्ञानी व्यक्ति बन जाता है। तो जो लोग नहीं पढ़े हैं हम लोग नहीं समझ सकते, क्योंकि हम लोगों ने पढ़ाई नहीं किया है उसका, इसीलिए तो हम उसकी बातों को मानते हैं कि ये सत्य है। साधु सन्यासी व सुधारक भी किसी से पीछे न थे। देश में घूम घूम कर उन्होंने उत्साह और प्रेरणा की एक लहर सी ला दी थी। तो सभी जो है प्रचार प्रसार में लगे हुए थे कि अंग्रेज़ों को देश से हर हाल में भगाना है, देश हमारा है, वे बलपूर्वक यहाँ पे राज कर रहे हैं, तो शक्ति के बल पर यहाँ राज करना असंभव है। तो ऐसा लगने लगा था उन लोगों को, अंग्रेज़ों को, कि अब जो है हम लोगों को ज़्यादा दिनों तक रहना मुश्किल है। तो उन लोगों ने कई प्रकार के षड्यंत्र रचे, इसको किसी तरह का भी आंदोलन जो चलाया जाता था उसको तोड़ने के लिए। अंग्रेजी भाषा का डटकर प्रचार किया। उन लोगों ने हिंदुस्तानियों के मन में कुछ ऐसा डाल देना चाहते थे कि हिंदुस्तान के प्रति उसके अंदर घृणा भर जाए, हिंदुस्तान एक तुच्छ देश उनके सामने रह जाए, उसकी भाषा तुच्छ हो जाए, सब कुछ उसके सामने अपने भाषा का बड़प्पन कर रहे थे, सब कुछ इस तरह का बतला रहे थे। उन लोगों ने काफ़ी प्रयास किया, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, क्योंकि यह संभव नहीं है, ना कल हुआ था और ना आज और ना कभी होगा। केवल लड़ना ही नहीं, युद्ध को जीतना था, इस तरह की धारणा लोगों ने अपने मन में बना लिया था। स्वाधीनता आंदोलन के इस महान संघर्ष में कुछ लोगों ने भी सहयोग दिया, क्रांतिकारी, आंदोलनकारी नेता, बलिदानी। परंतु इन लोगों ने तो क्रांतिकारी आंदोलनकारी इन लोगों ने देश के लिए खुलकर सामने लड़ा था अंग्रेज़ों से, लेकिन जो अप्रत्यक्ष रूप से लड़ रहे थे वे कवि, लेखक, पत्रकार इन लोग थे। इन लोगों ने अपने तरफ से कई इस तरह की कविताएं लिखे कि जो लोग लड़ना न चाहे उन लोग भी उस, उन कविताओं को पढ़ने के बाद उनके अंदर एक ऐसा जोश आ जाता था कि वे देश के प्रति सोचते थे और कुछ उनको नज़र नहीं आता था। तो इसी तरह से सन्यासियों ने एक बार विद्रोह किया था, सन्यासी विद्रोह कहलाया, और उसके बारे में बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने अपना आनंद मठ का नाम का पुस्तक जो है उसमें लिखा है। और उस पुस्तक में वंदे मातरम, सुजलम सुफलम जो हमारा राष्ट्रीय गीत है वो भी उसी में लिख-, लिखा हुआ है, उसी से हमारा राष्ट्रीय गीत लिया गया है वंदे मातरम करके। तो वंदे मातरम उन दिनों का स्वतंत्र मंत्र बन गया था। वंदे मातरम जो है लोग, लोगों को जब अंग्रेज पिटाई करते थे या किसी तरह की यातना देते थे तो वंदे मातरम बोलकर वो चिल्लाया करते थे, उससे उन लोगों को शक्ति मिलता था।
इसके अलावा बंगाल में रविंद्रनाथ ठाकुर का जन्म हुआ था, तो विश्व कवि के रूप में प्रसिद्ध हो गए और उन्होंने लिखा था जन गण मन अधिनायक, जो हमारा नेशनल एंथम है, राष्ट्रीय गान है, तो इनके द्वारा रचित है ये। उसके बाद और कई सारे कवि हैं, जैसे कि यहाँ पे दिया हुआ है माखनलाल चतुर्वेदी, मैथिली शरण गुप्त, सुभद्रा कुमारी चौहान, बालकृष्ण शर्मा, कई सारा नाम यहाँ दिया हुआ है। और माखनलाल चतुर्वेदी के यहाँ पुष्प की अभिलाषा तो हमने पढ़ी ही है, तो हम लोगों ने कई बार इसको पढ़े हैं पुष्प की अभिलाषा, जिसमें फूल की अंतिम इच्छा यही रहता है कि उस पथ पर उसे वो फेंक देने के लिए बोलता है माली को कि जिस पथ से अनेक वीर देश को अपना शीश चढ़ाने के लिए जाते हैं। तो इस तरह की इस तरह की कविताएं जब हम लोग पढ़ते हैं तो हमारे अंदर देश भक्ति की भावना उभरने लगती है। तो क-, इन कवियों ने यही प्रयास किया था, जो उनके प्रयास सफल हुआ। मैथिली शरण की प्रसिद्ध पुस्तक भारत भारती ने तो उन्हें राष्ट्रकवि बना दिया था। उनका यह पुस्तक जो है, यह कविता वाली पुस्तक देश का दर्द, उस पुस्तक में कविता बनकर फूट पड़ी थी। उसके बाद झांसी जिले से वे थे, तो उनका जो है चिरगांव, चिर-, चिरगांव में, चिरगांव के निवासी थे वे। और सुभद्रा कुमारी चौहान, जो यहाँ पे एक साधारण महिला जैसी दिखने वाली या असाधारण महिला है सुभद्रा कुमारी चौहान, इनकी कई सारी कविताएं हैं और जिसमें से झांसी की रानी नाम का एक कविता जो है, सिंहासन हिल उठे राजवंशों ने भृकुटी तानी थी, बुढ़े भारत में भी आई फिर से नई जवानी थी। तो हम लोग अपने समय में भी इस कविता को पढ़े हैं और यहाँ तक कि हमारे पिताजी लोग जो थे वे लोग भी बतलाया करते थे कि उन लोगों ने भी इस कविता को पढ़ा है। सिंहासन हिल उठे राजवंशों ने भृकुटी तानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। तो आज भी ये कविता दिया रहता है और मुझे लगता है कि समय समय पर यह आते रहता है। बहुत ही मार्मिक कविता है ये, जो हमारे दिल को छू लेता है। उसके बाद पंडित सोहनलाल द्विवेदी के बारे में दिया हुआ है। इन्होंने कविताओं के लिए, वे भी कविताओं के लिए प्रसिद्ध है। फतेहपुर जिले के बिंदगी स्थान के निवासी थे और इनका जो एक पोयम लिखा हुआ है, वंदना के इन स्वरों में एक स्वर मेरा मिला दो, वंदनी माँ को ना भूलो, राग में जब मस्त झूलो। पंडित श्याम नारायण पांडे मऊनाथ भंजन आजमगढ़ के निवासी, उनकी प्रसिद्ध पुस्तकें जौहर व हल्दी घाटी से कौन परिचित नहीं है। तो संभवतः आप लोग नहीं जानते होंगे क्योंकि अभी आप लोग नीचे क्लास से पढ़ रहे हैं। राजपूताने के इतिहास की गौरव गाथा उनमें लिखी गई है। तो इस तरह की जो पोयम है और ख़ास करके आप लोगों को इसमें जो Shishu Mandir विद्यालय में पढ़ते हैं उन्हीं बच्चों को स्पेशली जरूर दिया जाता है। रन बीच चौकड़ी भर भर कर चेतक बन गया निराला था, राणा प्रताप के घोड़े से पड़ गया हवा का पाला था। तो महाराणा प्रताप से संबंधित यह पोयम है, संभवतः आप लोगों की किताब में होगी ही। कवियों की माला में, मतलब कवियों की श्रृंखला में कई सारे कवि हैं और उनके कई सारी कविताएं हैं, तो यहाँ पे सबके बारे में बतलाया नहीं जा सकता, कुछ नाम दिया हुआ है। जयशंकर प्रसाद, नरेश त्रिपाठी, बालकृष्ण शर्मा, नवीन रामधारी सिंह दिनकर, सुमित्रा नंदन पंत, कई सारे नाम यहाँ पे दिया हुआ है। तो यहाँ पे एक से बढ़कर एक माँ भारती के पुत्रों ने भारत की आज़ादी के लिए अपनी कविताओं द्वारा अलख जगाया।
इसके बाद जो है लेखक के बारे में भी दिया हुआ है। कई सारे ऐसे लेखक थे जिसमें से यहाँ पिक्चर दिया हुआ है भारतेंदु हरिश्चंद्र का, और जिसमें से भारतीय के राष्ट्रभाव को जगाए काशी नगरी में सुप्रसिद्ध विद्वान भारतेंदु बाबू हरिश्चंद्र, पंडित जयशंकर प्रसाद, मुंशी प्रसाद, मुंशी प्रेमचंद व पंडित रामचंद्र शुक्ल सरीखे विद्वान पैदा हुए। भारतेंदु बाबू तो ग्यारह वर्ष की उम्र से ही लेख व कविता लिखने लगे थे। उनका भारत दर्शन नाटक देशभक्ति की प्रेरक पुस्तक है। तो ये जो है भारतेंदु जब बच्चा थे उसी समय से वो लिखना शुरू कर दिए थे। पंडित जयशंकर प्रसाद प्रसिद्ध नाटककार, कवि व लेखक थे। तो इन्होंने चंद्रगुप्त स्कंदगुप्त नाटक जो है उनका काफ़ी प्रचलित रहा है। स्वाधीनता की उमंग जाग उठती है इन सारे बुक्स को जब कोई पढ़ता है। मुंशी प्रेमचंद तो उपन्यास सम्राट ही माने जाते हैं। प्रेमचंद को हम लोग अक्सर जानते हैं, उनका कई सारे कहानी जो है बुक में आते रहता है। उनका वास्तविक नाम धनपत राय था, ये याद रखने वाली बात है। प्रेमचंद का वास्तविक नाम क्या था। सीधी सरल व चुभने वाली भाषा में उन्होंने देश की दशा का बड़ा मार्मिक वर्णन किया है। गोदान कर्मभूमि गबन उनके प्रसिद्ध उपन्यास है। उपन्यासकार वे उपन्यास सम्राट माने जाते थे। उसके बाद यहाँ पे स्वाधीनता का शंख फूंकने वाले लेखकों में सबसे प्रसिद्ध नाम वीर सावरकर व लोकमान्य तिलक का आता है। तो इन्होंने पुस्तक जो लिखा था अठारह सौ सत्तावन का प्रथम स्वाधीनता संग्राम, और ये जो पुस्तक है इंग्लैंड में छिप कर इन्होंने लिखा था, क्योंकि अंग्रेज़ों के हाथ जो इसका एक चैप्टर उस अंग्रेज़ों के हाथ में लग गया था और उन लोगों को लगा कि जरूर कुछ ना कुछ ये ऐसी खतरनाक चीज़ें लिख रहे हैं जो हमारे लिए हितकर साबित नहीं होगा। तो फिर भी जो है वो हार नहीं माने, सावरकर ने हार ना मानी। पुस्तक लिखी गई, फ्रांस में छपवाई गई, खजूर की पेटियों में पैक करके चोरी चोरी भारत भेजी गई। इस तरह के कई सारे अत्याचारों का सामना करते हुए उन लोगों ने इस तरह का काम किया। तो इसीलिए आज वे लोग महान बने हुए हैं। उन लोगों की जो चरित्र चित्रण को पढ़कर हमें भी कुछ ऐसा करना चाहिए देश के प्रति। अंग्रेज़ों के अत्याचार का पता लगता था। सावरकर ने एक पुस्तक में लिखी, सावरकर ने एक और पुस्तक लिखी, पर कैसे। जब वे अंडमान की जेल में बंद थे तो लिखने पढ़ने की सामग्री न मिलती थी, अतः उन्होंने अपने नाखून बढ़ाए। देखिए यहाँ पे कितना इस तरह का, अगर किसी को इस तरह का समस्या हो कि मेरे पास तो कुछ है ही नहीं, तो फिर वो जो है चुपचाप बैठ जाएगा कि नहीं अब तो कुछ नहीं करना है, हमारे पास तो कुछ है ही नहीं। लेकिन उन्होंने कभी ऐसा सोचा ही नहीं, उन्होंने हारने के बारे में कभी सोचा ही नहीं। अपने नाखून बढ़ा लिए, दीवारों पर लिख दिया। जीवन भर छूटने की कोई उम्मीद उनको नहीं थी कि मैं तो जेल में ही रहूँगा, जब जेल में ही रहना है तो जेल में कुछ करना है। तो जेल में रहकर वे इस तरह का कार्य किए, अपने नाखून से दीवारों पर लिखे और कई बंदियों को अध्याय रटवा रटवा दिए। और जब वे छूट कर भारत आते थे तो वही अध्याय जो है वो लिखते थे। फिर उन सबको जोड़कर पुस्तक तैयार की गई और उस पुस्तक का नाम था हिंदुत्व। तो जेल में बंद होने पर समय पर्याप्त मिलता था। इस तरह से कई महापुरुष जो थे जेल में बंद रहे और उसी समय कई सारे पुस्तक लिखे, जैसे कि लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक ने गीता रहस्य लिखा और पंडित जवाहरलाल नेहरू ने भारत की खोज, उन्होंने लिखी थी। और उसके बाद जो है गांधी जी व विनोबा भावे ने देश को श्रेष्ठ साहित्य दिया, इन लोगों ने भी लिखा हुआ है, लेकिन यहाँ पे उन लोगों के बारे में जो कोई पुस्तक का नाम नहीं दिया हुआ है। बंगाल के शरत बाबू के उपन्यासों में से एक पथ के दावेदार, तो पथ के दावेदार के रचयिता शरत बाबू हैं। एक आदर्श देशभक्त का जीवन कैसा कर्म कठोर होना चाहिए, बस यही उनमें प्रस्तुत किया गया है। क्योंकि उस समय अपने परिवार, अपने किसी व्यक्ति के बारे में आप नहीं सोच सकते थे, अपने देश के बारे में सिर्फ सोचना है, बाकी लोगों का क्या होगा उस समय उन लोग नहीं सोचते थे। उनके शब्द शब्द में ओज, लेखों में प्राण फूकने की शक्ति, इस तरह की चीज़ें किताबों में वे भर देते थे और पढ़ने के बाद जो है कोई भी व्यक्ति देश के प्रति सोचे बगैर नहीं रह पाता था। पत्रकारों ने भी कई सारे काम किए, लेखकों व कवियों के साथ साथ कुछ संपादकों व पत्रकारों ने भी स्वतंत्रता के इस महान आंदोलन को सफल बनाने में अपना योगदान दिया था। तो यहाँ पे दिया हुआ है चापेकर बंधुओं तथा प्रफुल्ल चंद्र चाकी व खुदीराम बोस के कामों की खुलेआम प्रशंसा करने का काम लोकमान्य तिलक ने किया था। अंग्रेज उस समय कई सारे क्रांतिकारियों को जिसको फांसी दे देता था, उसके समर्थन में आम जनता बोल नहीं सकती थी। अगर कोई उसके समर्थन में बोलता था तो उसको भी सज़ा दिया जाता था। तो उसके प्रशंसा का काम, खुले आम प्रशंसा करने का काम लोकमान्य तिलक ने किया था। तो आम जनता कोई कुछ बोल नहीं सकता था, लेकिन कोई क्रांतिकारी हो तो उस तरह के लोग बोलते ही थे। उन्होंने पुणे से केसरी अखबार निकाला था, उनके अखबार का नाम था केसरी। स्वामी विवेकानंद के भाई भूपेंद्र नाथ दत्त ने भी वंदे मातरम निकाला था, तो वंदे मातरम उनके ये अखबार का नाम था। अरविंद घोष भी कर्मयोगी, और अरविंद घोष जिस अखबार को चलाते थे उसका नाम कर्मयोगी था, के संपादक थे। पटना से निकलने वाले चांद का फांसी अंक तो स्वयं एक बम का गोला था, मतलब उस अखबार में फांसी करके जो है कोई अंक होता था, तो वो बहुत ही खतरनाक था। दक्षिण में सुब्रमण्यम भारती के लेख व कविताओं ने चेतना जगाई। दिल्ली से प्रकाशित होने वाले हिंदुस्तान के संपादक महात्मा गांधी जी के पुत्र देवदास गांधी ही थे। गांधी जी ने स्वयं हरिजन नाम का समाचार पत्र चलाया। इन संपादकों को जेल की लंबी लंबी सजाएं भुगतनी पड़ी। प्रेस पर ताले डाल दिए गए, संपत्ति छीन ली गई, परिवार के लोगों को तंग किया गया। माँ के सपूतों ने झुकना था। उन्होंने अंग्रेजों के अत्याचार से अनेक कष्ट उठाए, परंतु अंग्रेजों के सामने हार नहीं मानी। इस प्रकार कवियों, लेखकों, पत्रकारों ने भी स्वतंत्रता आंदोलन को प्रेरणा और दिशा दी। तो अपने तरफ से सभी लोगों ने स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लिया था। गरीब लोग, जिन लोगों ने अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ा और किसी स्थिति में वो लोग मारे जाते थे, उनका नाम आज इतिहास में नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं वे भी आज़ादी दिलाने में अपना सहयोग दिए हैं। तो यहाँ पे चैप्टर समाप्त हो जाता है। देखते हैं यहाँ पे, यहाँ पे इस तरह कोई लंबा क्वेश्चन आंसर नहीं दिया हुआ है। यहाँ पे ज़्यादातर सिर्फ नाम दिया हुआ है कि इसका नाम बतलाइए। तो यहाँ पे जितना भी भरा हुआ है ये सारे सही हैं। अगर आप लोगों को स्क्रीन पे दिखता है तो ठीक है, मैं आपको लिख के दे दूँगा। और यहाँ पे ही मैं बतला देता हूँ। यहाँ पे संभव है कि यहाँ स्पेलिंग गलत हो सकता है क्योंकि बच्चों ने लिखा है चिरगांव, मैथिली शरण गुप्त, अंडमान जेल, वीर सावरकर, विंदकी, पंडित सोहनलाल द्विवेदी, मऊनाथ भंजन, पंडित श्याम नारायण पांडे, सुजलाम सुफलाम मलयज शीतलाम, बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी, ये कविता है और इसको इसके रचयिता है सुभद्रा कुमारी चौहान। इधर रचयिता के नाम है और ये कविताएं हैं। वंदना के इन स्वरों में एक स्वर मेरा मिला लो, पंडित सोहनलाल द्विवेदी। रन भी चौकड़ी भर भर कर, पंडित श्याम नारायण पांडे। मुझे तोड़ लेना वनमाली उस पथ पर तुम देना फेंक, माखनलाल चतुर्वेदी। इस तरह से दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर थ्री में इन संपादकों ने किन किन पत्रों का संपादन किया? अरविंद घोष, कर्मयोगी, महात्मा गांधी, हरिजन, भूपेंद्र नाथ दत्त, वंदे मातरम और देवदास गांधी, हिंदुस्तान, लोकमान्य तिलक, केसरी। निम्नांकित के द्वारा लिखी गई पुस्तकों के नाम लिखिए। बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय, आनंद मठ, शरत बाबू, पथ के दावेदार, जयशंकर प्रसाद, चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, श्याम नारायण पांडे, हल्दीघाटी, मैथिली शरण गुप्त, भारत भारती। जेल में लिखी गई कुछ पुस्तकें व उनके लेखकों के नाम लिखिए। तो पुस्तक यहाँ है, उसका नाम पुस्तक का और उसके जो रचयिता है, उसके लेखक जो है उनका नाम यहाँ है गीता रहस्य, बाल गंगाधर तिलक, भारत की खोज, पंडित जवाहरलाल नेहरू, हिंदुत्व, वीर सावरकर, पथ के दावेदार, शरत बाबू। निम्नांकित पुस्तकें कैसी लिखी गई, मतलब किस प्रकार से क्या समस्या था उसको लिखने में। प्रथम स्वाधीनता संग्राम छिपकर इंग्लैंड में लिखी गई, वीर सावरकर ने लिखा था। हिंदुत्व नाखून से लिखी गई, तो इसको भी वीर सावरकर ने ही लिखा था। वो जेल में जब उनको लिखने की कोई सामग्री उपलब्ध ना हो पाई थी तो वे नाखून से दीवारों पर लिखते थे। यहाँ पे इन सभी का आंसर जो है पेंसिल से लिखा गया है, तो हो सकता है आपको वीडियो में दिखाई ना पड़े ठीक से, और कई सारा इसमें स्पेलिंग भी गलत है। तो आइए मैं आप लोगों को इसका फ्रेश आंसर बना के दे देता हूँ। ये है चैप्टर नाइन का क्वेश्चन आंसर। निम्नलिखित स्थानों का संबंध किन किन कवियों से है? चिरगांव, मैथिली शरण गुप्त, अंडमान जेल, वीर सावरकर, विंदकी, पंडित सोहनलाल द्विवेदी, मऊनाथ भंजन, पंडित श्याम नारायण पांडे। इन पंक्तियों के रचयिता कौन है? सुजलाम सुफलाम, इसको मैंने पूरा नहीं लिखा है, आप यहाँ समझ जाएंगे। बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय, खूब लड़ी मर्दानी, सुभद्रा कुमारी चौहान, वंदना के इन स्वरों, पंडित सोहनलाल द्विवेदी, रन बीच चौकड़ी, पंडित श्याम नारायण पांडे, मुझे तोड़ लेना वनमाली, माखनलाल चतुर्वेदी। इन संपादकों ने किन किन पत्रों का संपादन किया था? अरविंद घोष, कर्मयोगी, महात्मा गांधी, हरिजन, भूपेंद्र नाथ दत्त, वंदे मातरम, देवदास, हिंदुस्तान, लोकमान्य तिलक, केसरी। निम्नांकित के द्वारा लिखी गई पुस्तकों के नाम लिखिए। बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय, आनंद मठ, शरत बाबू, पथ के दावेदार, जयशंकर प्रसाद, चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, श्याम नारायण पांडे, हल्दीघाटी, मैथिली शरण गुप्त, भारत भारती। जेल में लिखी गई कुछ पुस्तकें व उनके लेखकों के नाम लिखिए। गीता रहस्य, बाल गंगाधर तिलक, भारत की खोज, जवाहरलाल नेहरू, हिंदुत्व, वीर सावरकर, पथ के दावेदार, शरत बाबू। निम्नांकित पुस्तकें कैसी लिखी गई? प्रथम स्वतंत्रता संग्राम छिपकर इंग्लैंड में लिखी गई, भारत की खोज नाखून से लिखी गई। तो यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो जाता है। इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, आपके जैसे कई स्टूडेंट होंगे उन्हें भी इसका फ़ायदा मिलेगा। अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसी तरह के वीडियो इसमें कई सारे आप लोगों को मिलेंगे और जिस जिस चैप्टर का वीडियो आप चाहेंगे आप कमेंट करके बतलाएंगे, मैं उस, उसका भी वीडियो बनाऊंगा।
अगर आप लोगों को कहीं भी कोई डाउट है, कोई प्रॉब्लम है तो आप कमेंट कर सकते हैं। मैंने व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है, आप व्हाट्सअप कर सकते हैं। और अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।